क्या बताओ यार, लोन के चक्कर में <laughs> लोन लेने के चक्कर में इधर देखो स्क्रीन टूट गई, आईफोन की स्क्रीन टूट गई। तो कोई नहीं, इसका रिकवर तो हम लोन वालों से ही करेंगे। पहले तो मेरा मूड नहीं था, लेकिन दिमाग खराब हो गया मेरा। तो इस video को आप सेव कर लेना। अगर आपके पास 10 मिनट का टाइम है तो video को देखना, शायद 10 मिनट से ऊपर भी video हो सकती है, 10 मिनट के आसपास होगी। तो video लास्ट तक देखना, कंप्लीट देखना। हम आपको बताएंगे अगर लोन वालों ने, फेक लोन वालों ने आपको लूटा है। मैं एक चीज यहां पर ऐड कर रहा हूं, फेक ना कि जेन्युइन। जेन्युइन लोन एप्लीकेशन है वो आपके घर तक पहुंच जाएगी, लीगल नोटिस देगी, आपको घर से उठवा भी सकती है, यह चीज आप ध्यान रखना। लेकिन जो फेक लोग हैं, एक तनिक एक परसेंट भी कुछ नहीं कर सकते। तो सबसे पहली चीज, आप डाउनलोड कहां से करेंगे? आप गूगल में जाके लोन एप्लीकेशन, लोन एप्लीकेशन दो तीन बार गूगल क्रोम में, गूगल में सर्च करना। उसके बाद में जब आप अपने इंस्टा पे ऊपर नीचे करेंगे ना, तो आपको बहुत सारे लोन एप्लीकेशन मिल जाएंगे, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उनकी रेटिंग अच्छी नहीं होती, वह प्ले स्टोर पे बिल्कुल नहीं मिलेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे वह रीडायरेक्ट करेगा आपको क्रोम पे, और वहां से क्लिक करके आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। पहली चीज कंफर्म हो गई, आपको डाउनलोड कहां से करना है। अब क्या प्रोसेस हम आपको वह बता देता हूं, लेकिन यहां पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे जो आपके सारे कॉन्टेक्ट हैं, असली कॉन्टेक्ट, आपको उन्हें डिलीट कर देना है, ठीक है। या तो फिर आप कॉपी करके किसी फोल्डर में, आपको सारा प्रोसेस दिखा देता हूं, लेकिन एक बार पहले समझा देता हूं। आप उसे किसी फोल्डर में रख लेना, ठीक है। रखने के बाद में और आप उसे दोबारा एडिट कर सकते हैं। एडिट करने के बाद जब लोन मिल जाएगा तो फिर आप डिलीट करके फिर अपना असली वाला वहां पर ऐड कर लेना, एप्लीकेशन अनइंस्टॉल करके। तो आपको सबसे पहले फेक कॉन्टेक्ट लिस्ट क्रिएट करनी पड़ेगी। डेढ़ सौ, सौ पचास जो भी है, आपको फेक कॉन्टेक्ट लिस्ट क्रिएट करना पड़ेगा। पहली चीज क्लियर हो गया। दूसरा, आधार कार्ड, पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। इस तरीके से आपको इस तरीके से फोटो खींचना पड़ेगा। फिलहाल मेरे फोन में है, मैं अप्लाई करता हूँ, देखता हूँ मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि मैं गांव में अब क्या आ रहा था, गांव में ही भूल गया। तो मेरे हिसाब से तो वह लोग डिक्लाइन कर देंगे, नहीं देंगे, डिनाई कर देंगे, देखते हैं क्या होता है। तो आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड होना चाहिए और बैंक, बैंक डिटेल, बस इतनी सारी चीजें रहे और आप मस्त उनको लूट सकते हैं, मतलब समझ रहे हो ना। और हमारा आने वाला है बर्थडे, इसका पैसा और बर्थडे का पैसा लोन वालों को ही भरना पड़ेगा भाई। उन लोगों ने गलत आदमी से पंगा ले लिया है। <laughs> चलो कोई नहीं, यह चीज मैं आपको सारा प्रोसेस बताता हूँ, ट्राई करना और हाँ, फेक रियल देख के करना। चलो स्टार्ट करते हैं।
ये देखो मैं INSTAGRAM में आ चुका हूँ और यहाँ पर यह देखो भाई, देखो लोन वाले हर जगह इनका ऐड देखने को मिल जाएगा। इधर देखो लोन, मतलब इतना स्पॉन्सर कर रहे हैं लोग कि मैं क्या ही बोलूँ। इधर देखो हम नीचे चलते हैं, नीचे चलते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रुपी फ्लाई, भाई भाई क्या बोलूँ यार। अगर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं ना अप्लाई पर, तो अभी आप देखना यहाँ से डाउनलोड, कंटिन्यू, कंटिन्यू, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर loan application cash credit download हो गई है, ठीक है। चलो हम इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। यहाँ से अब यहाँ से आपको डन करना है, ठीक है, ओपन नहीं करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन आ चुकी है, ठीक है। आपको ओपन नहीं करना है। ओपन करने से पहले आपके जो सारे कॉन्टैक्ट हैं, ठीक है, यह सारे कॉन्टैक्ट देखो, मेरे कुछ तीन हज़ार चार सौ चौंसठ कॉन्टैक्ट हैं, तो आपको इसे कहीं ट्रांसफ़र करके सेव कर लेना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, सेटिंग पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं मोड सेटिंग पर क्लिक करता हूँ। सॉरी, यहाँ पर नहीं है, तो मुझे कॉन्टैक्ट वाले एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा। यहाँ पे सेलेक्ट ऑल कर लेता हूँ। सेलेक्ट ऑल करने के बाद मैं शेयर पे क्लिक करता हूँ और मैं इसे वी सी एफ फाइल बना के अपने फ़ोन में सेव कर लेता हूँ। देखो यहाँ पर कई सारी चीज़ें आ गई हैं, आप इनके थ्रू शेयर कर सकते हैं, लेकिन मैं माई फाइल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं, मैं कुछ मतलब माई नंबर ऐसा लिख के एक फ़ाइल बनाऊँगा और उस फाइल में इसे सेव कर लूँगा, ठीक है। सेव हो गया, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब जब भी हमको ज़रूरत रहेगी हम वहाँ से डायरेक्टली सारे के सारे नंबर को निकाल सकते हैं। माई नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पर वी सी एफ फाइल आ चुकी है। अब अगर हम अपने फ़ोन से सारे के सारे नंबर को डिलीट भी कर देंगे तो यहाँ पर सेफ रहेगा, ठीक है। अब मैं फिर से कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन में चलता हूँ, यहाँ से सेलेक्ट ऑल करता हूँ और यहाँ से डिलीट, ठीक है, सबको डिलीट कर देता हूँ। फाइनली जो हमारा कॉन्टैक्ट है वह डिलीट हो चुका है। अब मैं दूसरे फ़ोन से मैं फ़ेक कॉन्टैक्ट बनाया था, मैं इस फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखो एक कॉन्टैक्ट रह गया है, चलो इसे रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, एक से क्या होगा, एक ही नंबर बचा हुआ है। तो चलो अभी मैं अपने मेल में चलता हूँ और यहाँ पर जो मैं फ़ेक कॉन्टैक्ट मैं लाया हूँ उसे मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ अपने फ़ोन में। तो आपको सेम तरीका अपनाना है, नहीं तो जो भी आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट नंबर है आप उससे मॉडिफाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ओके, हम डिवाइस में कर लेते हैं। ओके, सो फाइनली आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नंबर आ चुका है, कुछ नंबर हैं जो आ चुके हैं। अब यहाँ से देखो 69 नंबर हैं, लेकिन यहाँ से आपको 2-3 रियल नंबर रखने हैं, क्योंकि वहाँ पर कभी-कभी नंबर चाहिए होता है, नंबर रेफरेंस के लिए डालना होता है, तो आपको अपना रियल नंबर ही डालना है, ठीक है। तो यहाँ से चलो मैं 1-2 रियल नंबर अपना ऐड कर लेता हूँ कॉन्टैक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर हमने 2-3 कॉन्टैक्ट रियल सेट कर दिए, ठीक है। अब हम जो एप्लीकेशन हमने इंस्टॉल किया था फेक वाली, यहाँ पर चलते हैं और हम कोशिश करते हैं लोन लेने की। दोस्तों आप लोग गलती करते हो, देखो यहाँ पर जैसे मैं एप्लीकेशन ओपन करता हूँ, परमिशन देखो यहाँ पर है, यहाँ पर परमिशन है एसएमएस की, इंस्टॉल ऐप का, कैमरा का, डिवाइस का, यानी ये सारा का सारा परमिशन ये लोग ले लेंगे, ठीक है। जब तक ये लोग, अ, मैसेज का परमिशन नहीं लेंगे तब तक ये लोग समझ नहीं पाएंगे भाई बंदा रियल है या फिर फेक है। चलो यहाँ से हम I agree करते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं, हमने सारा परमिशन दे देते हैं।
जो करना है तुम करो, कोई दिक्कत नहीं हमें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन बहुत सारी आ चुकी है, बहुत सारी आ चुकी है भाई। इधर देखो इतनी सारी एप्लीकेशन ये लोग ऐड करके रखे हैं कि क्या ही बोलूँ। इधर देखो, इधर देखो, बाप रे। चलो कोई नहीं, तो हम लोन लेते हैं। यहाँ पर लोन नाउ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमको मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, तो हम डाल देते हैं। यहाँ पर नंबर डाल दिया, अभी ओटीपी आएगी। ओके, ओटीपी आ चुका है, zero double eight four, registered now. Okay, application में अभी हम रजिस्टर्ड हो चुके हैं। देखो कई सारे लोग इतना ही करते हैं और उनको लोन मिल जाता है। यह लोग फ़ोन पे पेटीएम पे पैसा भेज देते हैं <laughs> फिर बोलते हैं कि भाई आ, हमने लोन लिया है, और आप बोलोगे यार हमने लोन लिया ही नहीं, बस एप्लीकेशन इंस्टॉल करी थी। चलो कोई नहीं, यहाँ पर बैंक नेम, अकाउंट नेम, ओ भाई चलो यहाँ पर बैंक नेम डाल देते हैं। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हमने सारा इन्फॉर्मेशन डाल दिया है और नीचे इधर देखो टारगेट अमाउंट कितना चाहिए, तो अगर आप ज़्यादा सेट कर देंगे, पचास हज़ार तक सेट कर देंगे तो वह लोग नहीं देंगे, ठीक है। तीन हज़ार पैंतीस सौ इतना ही सेट आपको करना है। हमने पैंतीस सौ सेट कर दिया। अब हम करते हैं नेक्स्ट। जैसे हम नेक्स्ट करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर पेरेंट्स कॉन्टैक्ट, ब्रदर कॉन्टैक्ट्स, देखो कुछ इस तरीके से यह लोग यहाँ पर नंबर मांग रहे हैं। तो पेरेंट्स का मांगेंगे तो यहाँ पर चलो मैं एक नंबर एडिट कर देता हूँ पापा के नाम से, जो मेरा नंबर है। तो यहाँ पर मैं इसे एडिट कर देता हूँ, भाई जी मैं लिख दिया था, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पापा। अब हम यहाँ पर आ गए हैं। अब हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं पापा जी। ओके, हमने यहाँ पर नंबर सेलेक्ट कर लिया। सॉरी नंबर गलत हो गया, दूसरा मैं मतलब दो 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 नंबर सेलेक्ट किया हूँ, पापा जी पापा जी, ये वाला हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ब्रदर सिस्टर कॉन्टेक्ट, तो चलो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ सुनील भाई, ठीक है। मैंने सुनील भाई का नंबर यहाँ पर डाल दिया और यहाँ पर एक नंबर देना पड़ेगा, तो हम यहाँ पर अफसर भाई का यहाँ पर यह डाल देते हैं, ठीक है। चलो हमने यहाँ पर तीन नंबर डाल दिया, तीनों चालू है, तो आपको चालू नंबर ही डालना है, ठीक है, चालू नंबर ही डालना है, नहीं तो यह बाद में मतलब बेवकूफ़ बना देते हैं। अब यहाँ पर देखो हमको पैन कार्ड का जो फ्रंट का फ़ोटो है वह लेना पड़ेगा, तो चलो हम पैन कार्ड के फ्रंट का फ़ोटो यहाँ पर ले लेते हैं। अब हम पैन कार्ड पे क्लिक करते हैं, देखते हैं कि गैलरी से मांगता है या फिर भाई क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है, सामने सामने क्लिक करना पड़ेगा। तो चलो यहाँ से हम फ़ोटो तो भेज दिए हैं, देखते हैं यह फ़ोटो लेता है कि नहीं लेता है। अगर आप सामने से फ़ोटो देंगे तो सक्सेस हो जाएगा, इस तरीके से तो मेरे हिसाब से नहीं लेने वाला। देखते हैं। चलो यहाँ पर हमने पैन कार्ड का सारा डिटेल डाल दिया। यहाँ पर सैलरी पूछ रहा है तो हम सैलरी यही डाल देते हैं, ठीक है। अब दोस्तों कई सारे लोग पूछते हैं कि यहाँ पर अगर हम अपना जीमेल आईडी डालते हैं तो हमारा जीमेल हैक हो जाएगा या तो फिर जीमेल का सारा कॉन्टैक्ट उनके पास चला जाएगा। ऐसा नहीं है, जो जीमेल में रहेगा वो जीमेल में रहेगा। अगर आप डिवाइस का परमिशन देते हैं, यानी अगर आप फ़ोन का परमिशन दे देंगे तो फ़ोन में जितने सारे कॉन्टैक्ट रहेंगे चले जाएगा। अब अगर आप किसी दूसरे फ़ोन का ईमेल आईडी यहाँ पर देते हैं तो उस फ़ोन का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पर हम एक डाल देते हैं।
At the rate Gmail dot com. अब यहाँ पर आपको अपना व्हाट्सअप नंबर डालना है, तो हम डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें फिल कर दी, आपको फिल कर देनी है, ठीक है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमको आधार कार्ड का फ़ोटो लेना है। चलो यहाँ से हम आधार कार्ड का फ़ोटो ले लेते हैं। हमने आधार कार्ड का फ़ोटो ले लिया, बैक का भी फ़ोटो ले लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर सारी चीज़ें मेरे हिसाब से हो गई हैं। यहाँ पर मैरिज अनमैरिज, मैं सिंगल हूँ तो सिंगल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब आप कितने पढ़े लिखे हैं ये सारी <laughs> डिटेल यहाँ पर डालनी है भाई। अब दोस्तों यहाँ पर हमको एक सेल्फी देना पड़ेगा। ओके, तो सेल्फी हो गई। अब हम सबमिट पर क्लिक करते हैं, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर इनका देखो यही चूतियापा देखो इनका, क्या बोलो यार। चलो ठीक है, अगर इतनी मेहनत करने पे बाईस सौ आ जाए तो फिर शाम को पार्टी हो जाए। और मेरा बर्थडे भी आ रहा है, बर्थडे मैं इसी पैसे से मनाऊंगा यार। बाकी अगर आपको दूसरा लेना है, तीसरा लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, अब हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, कंफर्म पर क्लिक करना है क्योंकि हमने सारा डिटेल डाला हुआ है। तो यहाँ पर हम कंफर्म पर क्लिक करेंगे और यह लोग डायरेक्टली हमको दे देंगे, ठीक है। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं। देखो यहाँ पर मैंने शायद दो का ऑर्डर लगा दिया है, दो का ऑर्डर लगाया ना मैंने। थोड़ा हम बैक चलते, बैक चल के देखते हैं माई ऑर्डर। आप देख सकते हैं कि हमने दो का ऑर्डर लगाया है। देखते हैं कितने टाइम में आता है या फिर नहीं आता है। तो अगर आपको लेना है तो आप यह ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं, बस आप अपना ओरिजिनल कॉन्टैक्ट नंबर मत देना, ठीक है।
सो, उम्मीद करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। जो तरीका मैं आपको बताया आप उसी तरीके से करना। हाँ, हो सकता है कि जब लोन मिल जाए, लोन आप ना भरे तो यह आपके सेल्फी के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं, तो डरना मत, यह लोग सेल्फी का कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है भाई। अभी इतनी फेस स्वाइप की इतनी वेबसाइट आ गई है ना, बस अपना फेस डालो, दूसरे के फेस पे तुम्हारा फेस चला जाएगा। तो जरूरी थोड़ी है आपका फेसबुक से फोटो कोई ले सकता है, इंस्टा से ले सकता है, आपको हरासमेंट कर सकता है। यहाँ तो बॉलीवुड के लोग नंगे हो हो के अपना मतलब <laughs> सेलिब्रिटी बन रहे हैं भाई, नंगे हो के। तो <laughs> तो टेंशन मत लो, बस कॉन्टेक्ट लिस्ट ध्यान रखना ताकि घर वालों के पास कॉल ना जाए, वो लोग डिस्टर्ब ना हो। बाकी तनिक भी कुछ नहीं उखाड़ सकते। सो लाइक शेयर कर देना, मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय।